So now we have implemented the login functionality. जो नेक्स्ट हमारा टारगेट होगा that will be log out, right. जैसे कि आप इमेजिन करो कि अगर यूज़र uh, है जो आपकी APIs को यूज़ कर रहा है, वो कोई और कंप्यूटर यूज़ कर रहा था, कोई शेयर्ड कंप्यूटर है, कोई कैफ़े में जाकर के कंप्यूटर यूज़ कर रहा है, right. So in that case वो लोग लॉग आउट करना चाहेंगे कि जैसे उनका काम खत्म हो गया। I am not just talking about this application that we are building, इसके अलावा भी बहुत सारे ऐसे सिनेरियोज हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपने कोई सोशल साइट या कोई ईमेल साइट डेवलप करी है, राइट, तो उस केस में we need the login functionality, sorry log out functionality. So here in our case जो लॉग आउट फंक्शनैलिटी है दैट इज़ जस्ट बेसिकली आप कह सकते हो कि uh, जो हमारे जे डब्ल्यू टी टोकन्स हैं, ठीक है, जो हमारे एक्सेस टोकन्स हैं, उनको हम एक लिस्ट के अंदर डाल देते हैं। उस लिस्ट का नाम रख देते हैं ब्लॉक लिस्ट, ठीक है। और जब भी कोई एपीआई को कॉल करता है तो हम पहले चेक करते हैं कि क्या हमारा वो टोकन ब्लॉक लिस्ट में तो नहीं है। अगर नहीं है तभी आगे आपका रन करे, अगर है तब आपका आगे रन ना करे, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग आ, मतलब लॉगआउट फंक्शनैलिटी को इंप्लीमेंट करते हो कि भाई लॉगआउट फंक्शनैलिटी का यूआरएल बनाया, जैसे ही लॉगआउट फंक्शनैलिटी कॉल हुई तो जिस टोकन के साथ में वो लॉगआउट फंक्शनैलिटी कॉल हुई है वो टोकन को हम ब्लॉक लिस्ट के अंदर डाल देते हैं, ठीक है। जब बाकी APIs आपकी कॉल होती हैं लॉगिन के अलावा, लॉगिन लॉगआउट के अलावा, जैसे कि आइटम वाली, पोस्ट आइटम वाली, तो उस केस में हम पहले जाकर के ब्लॉक लिस्ट में चेक करते हैं कि कहीं वो टोकन ब्लॉक लिस्ट में तो नहीं है, मतलब जो एक्सेस है वो रिमूव हो तो नहीं गया। इफ़ येस तब हम आगे जा कर के बढ़ते हैं, अदरवाइज हम उनको देते हैं कि भाई ऑलरेडी जो आपका ये टोकन है ये एक्सपायर हो चुका है, या वी कैन से कि इसका जो एक्सेस है वो रिवोक कर लिया गया है, ठीक है। तो अब अगेन यहाँ पे बहुत सारे तरीके हैं लिस्ट बनाने के जहाँ पे आपने टोकन को स्टोर कर सकते हो, लेकिन वन ऑफ देम जो मैं यूज़ करने वाला हूँ that is just a simple list और just a simple set. Set मैं इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि उसके अंदर डुप्लीकेट्स नहीं होते, ठीक है। तो अगर आपको पता नहीं है अभी सेट्स के बारे में, so I just quickly go and create a new file called block list dot py, ठीक है जी। तो यहाँ पे आप कमेंट डाल सकते हो multiple, but I am just going to write the code. जैसे कि यहाँ पे हम लिखेंगे ब्लॉक लिस्ट, ठीक है जी। ये आपका हो गया लिस्ट, राइट, ये आपका हो गया टपल, और ये अगर आप कुछ ऐसे लिखते हो कि लाइक समथिंग यहाँ पे टोकन टू, तो ये आपका हो गया सेट, ओके। uh, अगर आप इसको एम्प्टी करोगे तो ये आपका बन जाता है डिक्शनरी, राइट। तो अगर आपको कोई एम्प्टी सेट बनाना है, आपको सिर्फ ये कंस्ट्रक्टर कॉल करना है, दैट इज सेट, ठीक है जी। तो ये आपका आ, देखो यहाँ पे न्यू एम्प्टी ऑब्जेक्ट रिटर्न कर देगा सेट का, ओके। तो इस तरीके से हम लोग सेट बनाते हैं। इसका फ़ायदा क्या होगा कि इसके अंदर हम डुप्लीकेट्स स्टोर नहीं करें करते हैं, ठीक है। तो इतना करने के बाद में नेक्स्ट हम लोग को करना है कि जब कोई आपकी लॉगआउट फंक्शनैलिटी को कॉल करे तो इस ब्लॉक लिस्ट के अंदर वो चीज़ को डाल दे। आप इसको डेटाबेस के अंदर भी डाल सकते हो, क्योंकि अगर हम ऐप रिस्टार्ट करेंगे तो ये फिर से रीसेट हो जाएगा। तो अगर आपने एक और टोकन को लॉग आउट किया है, फिर से आप लॉग इन कर रहे हैं, तो उस केस में दिक्कत आ सकती है। आ, लेकिन अभी के लिए हम यही यूज़ करने वाले हैं। अगर आपको सेम यही चीज़ डेटाबेस के अंदर करनी है तो आपको ऑलरेडी पता है कि डेटाबेस कैसे काम करता है, ठीक है, कैसे कनेक्टिविटी करते हैं, तो आप उससे भी कर सकते हो।
So once we have this block list here, तो अगर इसके अंदर कोई भी डेटा वगैरह है, कोई भी एक आध यू नो एक्सेस टोकन पड़ा हुआ है, तो वो हम कैसे चेक करते हैं किसी भी एपीआई कॉल से पहले पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं, फिर हम logout वाली एपीआई को इंप्लीमेंट करेंगे। So just go to app dot py, ठीक है, यहाँ पे जहाँ आपने अपनी जे डब्ल्यू टी मैनेजर वाला बनाया हुआ है, इसके जस्ट नीचे जा करके हम लोग एक डेकोरेटर का यूज़ करेंगे, J W T dot token in block list loader, ठीक है। अब नीचे इसके फंक्शन को क्रिएट करेंगे जो हमारा कॉल होगा, जितनी बार भी आप कोई एपीआई कॉल करोगे तो वो चेक करेगा कि भाई आपका ब्लॉक लिस्ट के अंदर है कि नहीं है। तो इसके नीचे फंक्शन है वो या तो ट्रू रिटर्न करेगा या हमारा फॉल्स रिटर्न करेगा। लेकिन इससे पहले हम कुछ रिटर्न करें, एक चीज़ कि हम ब्लॉक लिस्ट के अंदर एग्जैक्टली क्या पूरा का पूरा टोकन स्टोर करवाएंगे, क्या वो सही है, या हमारे पास में कोई यूनिक आईडी हर एक टोकन से रिलेटेड होती है, ठीक है। द आंसर इज़ कि हमारे पास में हर एक टोकन से रिलेटेड एक यूनिक आईडी होती है जिसको हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, अपने उसके अंदर स्टोर करवाने के लिए। तो अब उस यूनिक आईडी को गेट कैसे करना है वो आपको दिखा देता हूँ एक बार मैं। लेट्स इमेजिन कि हम लोगों ने लॉगिन किया, ठीक है, I do one thing, फटाफट से जाके इसको एक बार uh, इस एपीआई को कॉल कर लेते हैं। Let me run this application, Flask run. जैसे आपका रन हो गया, लेट्स लॉगिन। तो लॉगिन करने के बाद में हम ये पूरे के पूरे टोकन को कर लेंगे कॉपी यहाँ से, ठीक है। And I just open Chrome, जहाँ पे जाके मैं सर्च करूँगा जे डब्ल्यू टी और इसके अंदर जाकर के हम लोग कर देंगे पेस्ट, ठीक है। तो अगेन हमारे पास में ये तो आ गया हेडर, ये आ गया payload data, right. Payload data के अंदर there is something called J T I, तो ये आपकी है J W T I D, जो कि अगर आप यहाँ पे देखो तो ये साथ में जो मैसेज आ रहा है यहाँ पे शो हो रहा है कि unique identifier for this token. That means हर एक टोकन से अटैच्ड एक यूनिक आइडेंटिफायर होता है। तो हमें पूरा का पूरा टोकन स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है हमारे सेट के अंदर, we can just store this J T I, ठीक है। और ये मिलेगा कहाँ पे, ये मिलेगा हम लोग को पेलोड के अंदर। तो आपको करना क्या है, वापस जाना है ऐप वाले पे, यहाँ पे जाने के बाद में ऐप डॉट पाई, ठीक है जी, यहाँ पे जाने के बाद में हम लोग अपना फंक्शन क्रिएट करेंगे called def check if token in block list, ठीक है। ये नाम दे दिया फंक्शन को। एंड अगेन इसके अंदर ही दो चीज़ें रिसीव करेगा। दो चीज़ें कौन कौन सी आती हैं जो आपकी इस डेकोरेटर की तरफ से आएंगी। फर्स्ट वन इज़ हेडर, दूसरा आपका पेलोड डेटा जहाँ से हमको जे टी आई मिलेगा, राइट। तो यहाँ पे हमें दो पैरामीटर पास करने हैं, first one is J W T header, second one is J W T payload, ठीक है जी। अब इस पेलोड के अंदर से हम लोगों को मिल जाएगा क्या, हमारा जे टी आई, ठीक है। और जो भी जे टी आई होगा वो हम लोग स्टोर करवाएंगे यहाँ पे। सो इन दी एंड अगर मैं यहाँ पे ये लिखूँ कि भाई टिक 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 कि जो जे डब्ल्यू टी पेलोड है उसका जो जे टी आई की वैल्यू है इन ब्लॉक लिस्ट, राइट। तो ब्लॉक लिस्ट अभी हमने इंपोर्ट नहीं किया, so we have to import that from block list, import block list. यहाँ पे जाकर के मैं लिख रहा हूँ कि भाई ब्लॉक लिस्ट, ठीक है। तो इस स्टेटमेंट का जो आंसर आएगा वो ट्रू या फॉल्स आएगा, क्योंकि अगर हम कोई भी लिस्ट के अंदर आइटम चेक करते हैं, कैसे करते हैं, सेम सेट के लिए भी वही चीज़ है, ठीक है। तो J W T payload J T I in block list, इसका आंसर आ जाएगा ट्रू या फॉल्स। तो हमें यही आंसर रिटर्न करना है कि अगर वो एग्जिस्ट करता है तो ट्रू, अगर एग्जिस्ट नहीं करता है ब्लॉक लिस्ट में, in that case it will return the false, ठीक है। अब आती है तो हमारी एक फंक्शनलिटी इंप्लीमेंट होगी, चेक हो गया, लेकिन अगर वो एग्जिस्ट करती है ब्लॉक लिस्ट के अंदर तो यूज़र को मैसेज क्या देना है, एपीआई हमारे रिटर्न क्या करेगी। उस केस के अंदर हम लोग एक और डेकोरेटर यूज़ करते हैं जहाँ पे हम अभी मैसेज को स्पेसिफाई करेंगे, J W T dot revoked token loader, ठीक है। तो ये आपका डेकोरेटर है जो बेसिकली करता क्या है कि कॉल बैक फंक्शन है। अगर आप यहाँ पर होवर करोगे, ये कॉल बैक फंक्शन है आपका एक कस्टम रिस्पॉन्स को रिटर्न करने के लिए, ठीक है, कि भाई आपका जो टोकन है वो रिवोक्ड कर लिया गया है, या फिर कुछ भी आप अगर खुद से कोई मैसेज देना चाहते हो तो आप वो भी दे सकते हो। Even if you don't use this तो आपका एक बाय डिफ़ॉल्ट मैसेज आ जाएगा। तो अगर आपको कस्टम चाहिए मैसेज तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, otherwise you don't need to use this. तो यहाँ पे इसका नाम रख लेते हैं, let's say revoked token call back, ठीक है जी। एंड इसके अंदर जो पैरामीटर होंगे आपके वो भी सेम होंगे, just like the upper one, okay. J W T header, J W T payload use कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं उसके अंदर वो अलग आपका यू नो सिनेरियो है, बट हमको ये दोनों पास करने होते हैं। अब यहाँ से आपको दो चीज़ें रिटर्न करनी है, ठीक है। फर्स्ट तो आप रिटर्न करोगे, आ, मैं इसके अंदर लिख लेता हूँ। फर्स्ट आप रिटर्न करोगे अपना जो आपका जेसन मैसेज है, दूसरा आप रिटर्न करोगे status code, so I just say four zero one, ठीक है। Four zero one is for unauthorized I think, ठीक है। एंड देन यहाँ पे हम लोग uh, इस मैसेज के अंदर पास कर देंगे समथिंग लाइक टिक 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 टिक, क्या पास किया जाएगा, uh, एक डिस्क्रिप्शन, और दूसरा हम पास करेंगे हमारा एरर कोड। तो मैं यहाँ पहले डिस्क्रिप्शन देता हूँ, बस यूज दिस डिस्क्रिप्शन, ठीक है जी। यहाँ पे हम दे सकते हैं कि द टोकन इज रिवोक्ड, और we can just say user has been logged out, ठीक है जी। आपका देन नेक्स्ट जो हम दे सकते हैं तो इसके नीचे दे दें Let's say error क्या आ जाएगी आपकी, तो एरर आप यहाँ पे आगे जा करके मेंशन कर सकते हो। सो अगेन अभी तक अगर आप देखोगे तो हमने यहाँ पे क्या किया है, राइट, तो कि हम सबसे पहले हर एपीआई कॉल के पहले चेक कर रहे हैं कि आपका ये ब्लॉक लिस्ट के अंदर है कि नहीं है। अगर आपका access token already block list के अंदर है तो उस केस के अंदर हम लोग ये रिटर्न कर देंगे, राइट। लेकिन अभी तक जो हमें काम करना था वो हमने नहीं किया है, दैट इज़ कि हम लोगों ने ब्लॉक लिस्ट के अंदर कुछ डाला तो है ही नहीं, राइट। चेक करेगा, दैट्स टोटली फाइन, आपकी सारी की सारी एपीआई अभी परफेक्टली काम करेंगी। तो अभी हमें नेक्स्ट काम क्या करना है कि we have to implement the जो हमारा लॉजिक है यूज़र डॉट पाई, यहाँ पे हमें जा करके एक नई एपीआई क्रिएट करनी है फॉर लॉग आउट। वो बेसिकली करेगी क्या कि आपको जो टोकन है टोकन के अंदर से वो जेटीआई निकालेगी और जेटीआई को हमारा ब्लॉक लिस्ट के अंदर डाल देगी, ठीक है जी। बिल्कुल सिंपल सा सिनेरियो है यहाँ पे। So now let's go and implement the user logout, okay. और इस लॉगिन को एक्चुअली थोड़ा सा और बेटर कर देते हैं। Let's say user login, so we know it's related to user, ठीक है जी। So I just copy this thing from here, yup perfect, and यहाँ पे जाके पेस्ट कर देंगे। ये लॉगिन का आपका हो जाएगा लॉग आउट कि अगर कोई लॉग आउट यू आर एल पे आता है, in that case basically we don't need database any more, so I just remove that and then आपको ये पोस्ट ही रखना है, we are not going to receive anything from here. And of course कि कोई स्कीमा हमें मेंशन नहीं करना है, but this API requires J W T, okay, so we have to mention that here कि भाई जे डब्ल्यू टी रिक्वायर्ड, ठीक है। So just give me a second, here that's how you do it. तो यूज़र डॉट पाई यहाँ पे जाकर के हम लोग अगर आपको नहीं मिल रहा है we can just say quick fix add, तो ये ऑटोमेटिकली ऊपर आपका ऐड हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे जाकर के हम लोग इसके आगे ये लगा देंगे brackets, and then in the end हमारे पास में हमें क्या करना है कि इसके अंदर I just remove everything else from here, इसके अंदर जा करके हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ जो आपका जे डब्ल्यू टी उसको गेट करके आपको इस ब्लॉक लिस्ट के अंदर डाल देना है, ठीक है। And the way you are going to get the data from this J W T is very simple, you only have to write get, ऊपर जाके पहले इंपोर्ट कर लेते हैं। So here you have this get J W T, okay, तो यहाँ से आपका आ गया जे डब्ल्यू टी, एंड यहाँ पे आकर के आप लिख सकते हो गेट जे डब्ल्यू टी, एंड इस जे डब्ल्यू टी के अंदर आपके पास में होता है जे टी आई, मतलब ये आपको एक डिक्शनरी टाइप में आएगा, ठीक है, जहाँ पे आप अगर मैं इसके ऊपर होवर ओवर करूँ you guys can see dict return करता है ये। तो इसके अंदर आपके पास में जे टी आई जो कि हमेशा होगा ही होगा, so we can just get that. अब बस हमें ये अपने J T I equal to this, ये हमें अपनी ब्लॉक लिस्ट के अंदर डालना है, दैट्स ऑल राइट। तो मैं यहाँ पे क्या करूँगा, इस ब्लॉक लिस्ट को भी इंपोर्ट कर लेते हैं। So I just say from block list import block list, ठीक है। And then while logging out what I do, I just say कि भाई ब्लॉक लिस्ट डॉट ऐड क्या जे टी आई, Okay, तो बेसिकली आप इस पूरे को कॉपी करके कट करके यहाँ से इसके अंदर डायरेक्टली लिख सकते हो, एक लाइन का आपका कोड हो जाएगा, बट या up to you. And then in the end, uh, हम लोग एक मैसेज रिटर्न कर देंगे यहाँ से। Message will be in the form of this, जहाँ पे हम लोग सीधे लिखेंगे कि भाई message user logged out successfully, या हम लिख सकते हैं सक्सेसफुली लॉग लॉग्ड आउट। ठीक है, अप टू यू कि जो भी आपको मैसेज चाहिए। I think the L will be small here. ठीक है जी, तो इतना करने के बाद में आई थिंक या this is what we have to done. I don't have, uh, anything else in my mind जो हमें करने की ज़रूरत है to implement this logout functionality. So the only thing that we have to do is, uh, just go and run our application, Flask run. Perfect. ठीक है, जैसे आपका ये रन हो जाएगा, what you have to do is just, uh, get a access token. So I just send this request again. तो यहाँ से हमें एक एक्सेस टोकन मिल जाएगा and then we are going to use that access token and कोई भी एक एपीआई कॉल कर लेंगे फ्रॉम आइटम्स। ठीक है, so it is taking a lot of time. Hmm, okay, because, uh, we are calling this API for the very first time और फर्स्ट टाइम आपका ये डेटाबेस से कनेक्टिविटी करता है, right? So okay, so we have a simple issue here. So basically it is saying something related to login timeout expired. Just give me a second, let's check it here. Okay, I think actually we have two instances running, so I'll just need to close every other terminal. Let me do it real quick. ठीक है जी, and again I'll run it. Okay, चल गया. And then I'm just going to call this API again. So basically क्या हो रहा होगा उस टाइम पे, if you see driver login time out expired यहाँ पे आया था, राइट? वो ऑलरेडी डेटाबेस से आपकी एपीआई कनेक्टेड थी, अब हमारा कनेक्शन बना हुआ था और ये दूसरा हमने फिर से ऐप रन करके दोबारा ट्राई किया, लेकिन again I think we got the same issue here. So let's check that out कि क्या हो सकता है। हम्म, just give me a second, let me check that and I will get back to you guys. पहली दिक्कत तो मुझे दिखी जो यहाँ पे है कि, अ, नाम इसका हमने दो क्लास का नाम बिल्कुल सेम रख दिया है। So I just, uh, have this class name as user logout, ठीक है, एंड देन अगेन हम इसको कॉल कर लेंगे, but in the meantime let's check if we have any other error. Logout, okay.
तो I still have the same error, ठीक है। यहाँ पे अगर आप देखोगे सो इट इज़ सेइंग कि भाई आपका जो, uh, जब हम, uh, SQL Server में लॉगिन कर रहे हैं वो आपका टाइम आउट एक्सपायर्ड हो रहा है, ठीक है। और नॉर्मली इट हैपन्स जब आपका ऑलरेडी एक कनेक्शन बना हुआ होता है आपके डेटाबेस के साथ में, बट, uh, इन दिस केस नहीं, हम लोगों ने सिर्फ एक ही कनेक्शन बनाया है with the database. So we have to check कि कहाँ पे चीज़ें हमारी गलत हो रही हैं, क्योंकि अगर आप देखो तो, uh, दिस इज़ द लाइन जहाँ पे हमारी एरर आ रही है पाई O D B C dot connect पे, ठीक है। So one thing I can do कि अगर हमारा स्टिल, uh, बिहाइंड द सीन कोई डेटाबेस कनेक्टेड है, बिकॉज हमने टर्मिनल से हटा दिया यहाँ से, उसे कोई इशू होना नहीं चाहिए। So I'll just remove everything and I'll restart my Visual Studio Code and, uh, try to make the connection again. So yep, see.